चलिए क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या कहता है कि एक्स की एज है 59, on two house related detail below. कहता है दो घर है, लेट आउट कर रखा है, house number 1, house number 2। House number 1 इसने यहां से यहां तक लेट आउट किया है, यानी हाउस नंबर 1 के बारे में कहता है कि जो लिखते जाते हैं हम यहाँ, हाउस नंबर 1 जो है वो अप्रैल से लेके जुलाई तक लेट आउट रहा और अगस्त से मार्च तक, अगस्त से मार्च तक यहां जो लेट आउट था और यहां पे था वेकेंट आपका, यहां से यहां तक कहता है सर ये था हमारा, सॉरी अगस्त से लेके मार्च तक ये सेल्फ ऑक्यूपाइड रहा, ये लाइन है, ठीक है ना, सेल्फ ऑक्यूपाइड था। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है 2016 में। आगे कहता है दूसरे वाले घर की कहानी, कहता है सर यहां से यहां तक जून से लेके, यानी जून से लेके टू मार्च तक रहा लेट आउट, यानी सर अप्रैल मई रह गया हमारा। कहता है अप्रैल में रहा ये वेकेंट और मई में भी क्या रहा, vacant. April to May that is vacant. आपको पता होना चाहिए दोनों में डिफरेंस है, वेकेंट में और आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड में। वेकेंट में हम लोअर वाला कंसीडर कर लेते हैं और सेल्फ ऑक्यूपाइड में हम अलग से ले लेते हैं। एक सेकेंड, चलिए आगे देखते हैं, म्युनिसिपल वैल्यूएशन दे रखा है दोनों का, फेयर रेंट दे रखा है, स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है, रेंट लेट आउट, तो कहता है लेट आउट पीरियड के लिए जो यहाँ से यहाँ लेट आउट था तो सर दस हज़ार रुपये महीने किराए पे था और ये वाला चौदह हज़ार रुपये महीने के किराए पे था। कहता है कंप्लीशन कंस्ट्रक्शन 2018 में कंप्लीट हुआ, ये 19 में हुआ। Municipal tax but not paid, अभी तक पेड ही नहीं किया, तो हमारे लिए इरेलीवेंट इंफॉर्मेशन है। और ये वाला पेड कह रहा है तो ये इंफॉर्मेशन है। एक्स ने बोरो किए पांच लाख रुपए ten percent construction of house number one, घर एक बनाने के लिए अप्रैल सत्रह में, तो पीसीपी निकाल लेंगे। आगे कहता है compute the net income tax liability, कहता है his net income and tax liability for the assessment year इक्कीस बाईस, assuming that income from business, business से ये पैसे कमा रहा है ये, ऑल्सो डिपॉजिट एक लाख रुपए पब्लिक प्रोविडेंट फंड, तो सर एक लाख रुपए पब्लिक प्रोविडेंट फंड का मतलब एटीसी एक्टिवेट हो गया यहाँ पे। मेड अ डोनेशन दस हजार रुपए to prime minister relief fund ATG में, तो सर ये एटीजी में वैसे ही बोल दिया अंडर सेक्शन एटीजी में। तो सवाल करते हैं, सवाल बहुत आसान हो जाता है ये। दो घर हैं, चलिए H one and H two. सबसे पहले एमवी, एमवी देखें तो अस्सी हजार और एक बीस। एमवी के बाद एफआर देखें तो नब्बे हजार और एक लाख। अच्छा ये नौ लाख हो गया। हाँ, अब एसआर दे रखा है हमें पिचासी और आपका है चौदह एक तीस। अब सर ई आर निकाल लेते हैं, एक्सपेक्टेड रेंट नब्बे और लोअर एटी फाइव, यहां पे एक बीस और लोअर एक बीस, Sir actual rent receive and receivable, यहाँ पे आप ध्यान दो तो घर यहाँ से यहाँ अप्रैल टू जुलाई let out था, अगस्त सितंबर, अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी। अच्छा बच्चे कह रहे हैं क्वेश्चन नहीं दिख रहा, अभी दिखा देते हैं, ये लीजिए क्वेश्चन नहीं दिख रहा तो अब दिख गया होगा। तो कह रहे हैं कि अप्रैल से जुलाई, यानी अप्रैल मई जून जुलाई, चार महीने किराए पे रहा। तो सर चार महीने किसके हिसाब से सर? दस हजार, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा चालीस हजार। अगले पॉइंट पे देखते हैं, हाँ, और बाकी सेल्फ ऑक्यूपाइड था, कोई बात नहीं। हाउस नंबर टू जून से लेके मार्च, तो जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, कितने हो गए? दस महीने। दस महीने चौदह हजार किराए पे रहा, तो दैट इज वन फोर्टी, बाकी वेकेंट। सर जीएवी, जीएवी क्या आएगा? हम चेक करेंगे इन दोनों में से, क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड था तो इन दोनों में से हायर, दैट इज एटी फाइव, और इन दोनों में से किराएदार खुद ही कह रहा है हमारा ज्यादा है, तो that is one forty minus municipal tax. Sir यहां म्युनिसिपल टैक्स नहीं होगा क्योंकि ड्यू था बट नॉट पेड, लेकिन दूसरे में पेड किया है छह हजार, तो ये आ गया एटी फाइव और एक लाख चौंतीस हजार, ये आ गया हमारा N A V minus twenty four A और माइनस फिर twenty four B. Sir twenty four A और ट्वेंटी फोर बी, ये कितना आया? ये आ गया पच्चीस हजार। सही से निकाला ना? चलिए अभी बाद में निकाल लेंगे इसको, पहले इंटरेस्ट की देख लेते हैं, ठीक है। कहानी कहता है इसने लोन लिया जो था वो लिया था, थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ जगह बन गई हमारे लिए। कहता है जो लोन लिया था वो पांच लाख का दस परसेंट कंस्ट्रक्शन, और ये घर जो कंप्लीट हुआ ना वो अठारह को हो गया। तो सर इसने लोन लिया था कब? एक चार सत्रह में, और घर कंप्लीट हो गया हमारा इकतीस मई अठारह में। तो सर एक चार सत्रह से लेके इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह तक तो घर बना नहीं, और अठारह के अंदर अठारह उन्नीस में घर बन गया, तो ये पीसीपी आ गया। तो सर लोन कितने का था? पांच लाख।
पाँच लाख पे परसेंटेज क्या था सर? दस परसेंट। दस परसेंट सर कितने महीने का? बारह महीने का। सर वन बाय फाइव हो जाएगा। पाँच लाख दस परसेंट डिवाइड बारह इंटू में फाइव, पाँच लाख इंटू में टेन परसेंट डिवाइड फाइव, दस हजार। तो सर पीसीपी का आ गया दस हजार। कहता है करंट ईयर में भी लोन रीपेड नहीं है, लोन स्टिल आउटस्टैंडिंग, तो पचास ये है ना, तो कितने आ गए ये? साठ हजार। अब निकाल लेते हैं एटी फाइव थाउजेंड का थर्टी परसेंट, पच्चीस पाँच सौ माइनस साठ हजार, तो ये आ गया पाँच सौ रुपये नेगेटिव, ठीक है। और इसमें वन थर्टी फोर का थर्टी परसेंट चालीस हजार दो सौ, ये तो आएगा नहीं, तो माइनस करके तिरानवे हजार आठ सौ। चेक करिए ये आंसर। हम्म ई आर एच टू का वन लाख आएगा ना, ई आर एच टू का वन लाख आएगा। ई आर एच टू का जो रेंट है वो चौदह हजार है। नंदिनी आप देखिए इसका चौदह हजार है, ये चौदह हजार है, चौदह हजार इंटू में दस, ठीक है, ठीक है। चलिए कहता है इसका टोटल इनकम निकालिए, नेट इनकम और टैक्स लाइबिलिटी। तो हम इसका नेट इनकम निकालने के लिए अगले पेज पे चलते हैं। ये याद रखना तिरानवे आठ सौ और ये। चलिए ऊपर लिखना है कंप्यूटेशन टोटल इनकम ऑफ जो भी था सर, ये कौन था ये एक्स। हम्म सर यहाँ income from house property जिसमें से एच वन से 500 का लॉस और एच टू से क्या है? तिरानवे आठ सौ का प्रॉफिट। अब इनकम फ्रॉम बिजनेस क्या था हमारा दूसरा इनकम? आपका कहता है इनकम फ्रॉम बिजनेस, ठीक है, इनकम फ्रॉम बिजनेस छः लाख चालीस हजार, ये आ जाएगा तिरानवे हजार। सर ग्रॉस टोटल इनकम आ गया, ग्रॉस टोटल इनकम आ गया प्लस छः चालीस, seven lakh thirty three eight hundred minus deduction eighty C का माइनस डिडक्शन एटी जी का। सर एटी सी के अंदर उसने पीपीएफ में अकाउंट खुलवाया है एक लाख और एटी जी के अंदर दस हजार, तो सर यहाँ पे एक लाख माइनस और दस हजार, ये आ गया हमारा टैक्सेबल इनकम। हाँ अच्छा, ये तीन सौ होगा, मैंने वो माइनस नहीं किया, डायरेक्ट लिख लिया था। तो सात तैंतीस तीन सौ माइनस एक लाख माइनस दस हजार, कितना आ गया टैक्सेबल इनकम? सिक्स टू, चेक कर लीजिए आप, ठीक है। अब हम निकालेंगे टैक्स लाइबिलिटी। टैक्स लाइबिलिटी में up to two fifty nil, next two fifty at the rate five percent, that is बारह हजार। अब पाँच लाख का हिसाब हो गया, बाकी कितने बचे सर? बाकी बच गया ये छः लाख तेईस हजार है ना, तो बच गए एक लाख तेईस हजार जो नेक्स्ट होगा वन ट्वेंटी थ्री, सॉरी एक तेईस तीन सौ ना, इसके ऊपर एट द रेट तो एक तेईस ये आ गया छत्तीस, नहीं, चौबीस छः सौ। सर ये टोटल आ जाएगा प्लस बारह पाँच सौ। सर एटी सेवन ए मिलेगा यहाँ पे? Eighty seven A, eighty seven A की कंडीशन क्या है कि अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपए तक है तो मिलेगा, तो यहाँ एटी सेवन ए नहीं होगा, सीधा प्लस कर देंगे four percent cess, higher education cess charge, तो फोर परसेंट आ गया यहाँ पे one forty eight six, plus कर देंगे थ्री अड़तीस चौंसठ, अड़तीस चौंसठ छः, अड़तीस हज़ार छः सौ छियालीस। और इसको राउंड ऑफ भी कर सकते हो, राउंड ऑफ करोगे तो अड़तीस छः सौ चालीस का टैक्स दे दो या अड़तीस छः सौ पचास का टैक्स दे दो, यानी ये राउंड ऑफ टेन के मल्टीपल में होता है। ठीक है, तो ये सवाल था हमारा, एक एग्जाम में आया है वो क्वेश्चन। चलिए डन।